नहीं ले पाएं किन्तु वर्चियल रूप में ही सही हमने आशियान इंडिया समीट की परंपरा को बरकरार रखा है मैं हिज मेजिस्टी बुरुने के सुल्तान का 2021 में आशियान की सफल अद्रिक्स्ता के लिए अभिनंदन करता हूं Your Majesty, Excellencies, COVID-19 महामारी के कारण हम सभी को अनेक चुनोतियों से जूजना पड़ा लेकिन यह चुनोति पूर्ण समय भारत आशियान मित्रता की कसोटी भी रहा COVID-19 के काल में हमारा आपसी सयोग, आपसी सम्वेदना भविश्ट में हमारे समंधों का बल देते रहेंगे हमारे लोगों के बीच सद्भावना का आधार रहेंगे इतियास गवा है कि भारत और आशियान के बीच हजारों साल से जीवन्त समंध रहे हैं इनकी जलक हमारे साजा मुल्य, परंपराएं, भाशाएं, गरंत, वास्तुकला, संस्कृती, खानपान हर जगा पे दिखते हैं और इसलिए आशियान की यूनिटी और सेंट्रलिटी भारत के लिए सदेव एक महत्वपुन प्रात्विकता रही है आशियान की यह विशेद भुमी का भारत की एक इस्ट पॉलिसी जो हमारी सिकुरिटी और ग्रोथ फॉर आल इन दे रीजन यानि सागर निती में निहित है भारत के इंडो पसिपिक ओशन इनिशेटिव और आशियान के आउटलुक फॉर दे इंडो पसिपिक इंडो पसिपिक शेत्र में हमारे साजा वीजन और आपसी सहयोग का धाचा है यूर मेजिस्टी एक्सलेंसी वर्स दो हजार बाईस में हमारी पार्टनर्शिप के तीस वर्स पुरे होंगे भारत भी अपनी आजादी के 75 वर्स पुरे करेगा मुझे बहुत हर्ष है कि इस महत्वपुर्ण पड़ाव को हम आचियान भारत मित्रता वर्स के रुप में मनाएंगे भारत आगामी अध्यक्ष कमबोडिया और हमारे कंट्री को कोडिनेटर सिंगापूर के साथ मिलकर आपसी समंदों को और गहन बनाने के लिए प्रतिबद्ध है अब मैं आप सभी के विचार सुनने के लिए आतूर हूँ बहुत बहुत धन्यवाद इंटजाओ